आज मैं आप सबी के साथ शेयर करने सारे हैं कैसा होमेड उप्टन जिसे आप यूज़ करेंगे तो ना सिर्फ आपके स्किन बहुत ही अधा ब्राइट होगी हेल्दी होगी कलर कॉंप्लेक्शन आपका लाइट होगा बल्कि आप इसे फुल बॉड़ी पे भी यूज़ कर सकत तब ही आपको आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा है यूज़ से मिलने वाला है यह आपके इस कीन को बहुत ही जादा है लाइक ज़रूर कीजागा और ज्याद़ लोगों के साथ शेयर भी करना यह आपको जो वीडियो है वह बहुत ज्यादा पैसे बचाने वाले य Hak ii इसे यूज़ करने को बाद आपके skin 110% bright तो होने वाले है और हमारे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुर मत बुलेगा तो चली हम इस उप्टन को बनाना तयार करते हैं तो यह मैं बोल सकते हूं कि नए तरीके का उप्टन है लेकिन हाँ skin को bright करेगा इसकी 100% मैं guarantee लेती हूं तो इसके लिए आपको बेसन चाहिए आप देख सकते हैं मैं इसे बहुत जादा कॉंटिटी में बना रहे हूं क्योंकि मैं इसे बहुत ही जादा कॉंटिटी में बनाती हूं क्योंकि जितना आप बनाएंगे उतना आप अपने अपने कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली तो यहां पर मैंने एक कटोरी के बराबर बेसन लिया हुआ हुआ है उसमें वन पिंच ऑफ हल्दी जो है यह वाइल टर्मरीक है यानि की कस्तूरी हल्दी जो होती है वह है यह कुकिंग में यूज करने वाली हल्दी नहीं है इस बात को ध्यान लखने है यह आपके स्कीन से जो मेल गंद की घटा हो जाती है जम जाती है हाथों पे पैरों पे गर्दन पे स्पेशली और कोहनी ओ घुटनों पे तो उस मेल को पूरी तरीके से काट देता है यानि कि खत्म कर देता है और यहां पर मैंने जो कॉफी पावडर है कॉफी पावडर में कोकोवा बीज होता है जो इसकीन को इस्टिंटली फियर दिखाता है फियर कर देता है अब कुछ लोग बोलते हैं कि जब हम फेस पैक लगाते तक तो हमारे स्कीन प्राइट हो जाती है लेकिन कुछ दिनों बाद हमारा कलर कॉंपलेक्शन वापस से वै चैशिक में उसे 2-3 पर आपको अपलाई करना ही होता है तब आपको पास दर attain the last मैं ने अधर गीया है जितना खटा दर ही होगा उतना अच्छा आपको साल्टी मिलेगा तो फ्रेश दही लेने के बचाए आप जितना खटा आपके पास दही है एक दिन पुराना दो दिन पुराना उतना ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलने वाला है तो मैंने इन सबी चीजों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और बेसन जो होता है वो हमारे स्कून को ब्राइट नप पहुचाता है और बेसन में कोई चीज नहीं होता है जो किसी को इरिटेट करें किसी की स्कून को ना सूट करें मैंने आज तक ऐसा किसी के साथ नहीं स तो आपको अच्छह बिलेगा और भी अच्छ डिया मेले अब आप उसे पूरे तो पर आपको इक पिर ईक अप्ला करके दिखा रही हूं कि बागी का मैं बाँ इस करोंगा तो diagnosis आप अच्छे तरीके से अप्लाई करकर दिखा लिए इसे लगातार यूज करती हूं मैं इसे वीक में दो से तीन बार इस उपटन को लगाती ही रहाती हूं फां सरद्यों में तोड़ा यूज करना मुश्कील हो जाता तो कभी-कभी इसकाται कहए, लेकिन मैं कोशिच करती हूँ इसे यूज कर करने की और आप मेरी Teeskin देख सकते हैं मेरी Skyn पहले से भी bright है क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करें कि आप लोग की स्कीन तो पहले सी इन्सान को लाईамен गोरे इन कि क्याल गुरा भेला कुछ नहीं होता है आप अपने इस इंको पेमपर करते हैं अपने इस्कीन के देख भाल करते तो आपके इस कीन का कलर कॉंप्रेक्शन भी ब्राइट हो सकता है ऐसा कुछ नहीं होता है कि हम लोग कुछ स्पेशल करते हमारे स्किन का कलर भी अगर हम देख भाल ना करें तो हमारे कुछ 15-20 मिनिट बाद आपको अपने हाथों को धुल लेना है यानि कि इतना टाइम आपको लेना ही लेना है कि वह पूरी तरीके से ड्राइब हो जाए ठीक है और पर्स टाइम में आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा तो उमीद करकें आज का वीडियो आप लोगों को बहुत को जरूर फालो करें इंस्त्रागराम करें इंस्त्रागराम को लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बाक्स में देदूँगे और आप जांते मैं हमेशा यह बहुत ही अच्छे जिब्स लेकर आते हूं सभी के लिए सो शब्स्क्राइब नहीं किया है तो जड़ी से सब्स